Science Classes by Ranjit Kumar में आप सभी का स्वागत है और आप आज पढ़ रहे हैं Class 6 Physics जिसमें आप लोग ने Chapter 10 Motion and Measurement का Question इसे शुरू हो गया था और आज हम लोग करने जा रहे हैं 8, 9 और 10 Number Question 8 Number Question में Write the similarities and differences between the motion of a bicycle and a ceiling fan has been switched on देखिए जो आपका cycle होती है cycle जो मूब करें रोड पे हो तो उसका straight line motion होगा और जो fan ceiling fan जो एक ही जगा घूम रहा है तो उसका circular motion हो जाएगा यही similarity है कि दोनों के दोनों मोशन में है और differences होगा कि जो मोशन में दोनों में बाइसिकल है वह आपका example होगा एक स्टेट लाइन का और जो स्टेट लाइस्टिक टेप जो होता है वह अगर हम लोग stretch घीशते हैं तो घीशने पर क्या होगा वह टेप खीची जाए जाती है यानि उसका measurement जो हैता है वह डिफरेंट आता है ठीक है जब नहीं खीचा जाए तब जब खीचा जाए तब अलग-अलग measurement आ जाएगा ठीक है जबकि आपका जो इस्टेंडर यूनिट है वह constant होना चाहिए मैंने आपका जब कम खीचा जाएगा यही सब प्रॉलम आएगा तो और इसी कारण से आपका जो है हम लोग elastic tape का इस्तेमाल measurement के लिए नहीं कर सकते हैं 10 नंबर है give to example of periodic motion periodic motion का दो example देना है तो आपका पहला example हो जाएगा motion of swimming machine needle needle सेलाई machine की सुई जो है वह पहला example दूसरा नंबर हो जाएगा motion of swing मने जो जूला होता है उसका जो motion होता है periodic motion होता है और भी बहुत सारे example हो सकते हैं यहां में दो ही example देना है ठीक है आज के लिए इतना ही इस वीडियो को like करे, share करे, subscribe करे और अगर आप नए बच्चे हैं तो bell icon को press करें ताकि आपको नए वीडियो से updating मिलता रहे thank you have a nice day